Dear student, we have to discuss about the early childhood education for the sustainable development in USA. इस वक्त जो हम बात करना चाहेंगे वो एक three day summit US Congress Department of the Education का जो है, वहाँ पे जो एक प्लान है business, labour and NGO, उसको थोड़ा सा हम लिंक करेंगे और उसके बारे में गुफ्तगू करेंगे कि वहाँ पे क्या बात हुई, यूके ने क्या रोल प्ले किया, यूएसए ने क्या रोल प्ले किया, किस अंदाज में डेवलपिंग कंट्रीज जो हैं उनको बेहतर बनाने के लिए डेवलप कंट्री ने क्या रोल प्ले किया। इससे पहले जो हमारी गुफ्तगू हो रही थी वो यूके की थी। अब हम थोड़ी सी बात करेंगे कि यूएसए की, कि यूएसए ने उसमें कौन सा रोल प्ले किया, यूएसए ने कौन कौन से इनिशिएटिव लिए सस्टेनेबल डेवलपमेंट्स के लिए, उसके अंदर उसका economic plan, economic development, educational plan, educational partners, secondary educators और इंस्टीट्यूशंस एंड हायर एजुकेशन, इनके रोल की हम बात करते हैं। हायर एजुकेशन को इसलिए लिंक किया गया है क्योंकि हायर एजुकेशन की आपकी ट्रेंड ह्यूमन रिसोर्स वहाँ से अवेलेबल होता है। यानी दूसरे लफ्ज़ों में अगर मैं बात करूं तो बुनियादी तौर पर यूनिवर्सिटियों का रोल क्या है? यूनिवर्सिटियों का रोल है कि आपको ट्रेंड ह्यूमन रिसोर्स उन्होंने देना है। ट्रेंड ह्यूमन रिसोर्स जो है उन्होंने आकर ईसीई में अपनी पढ़ी हुई चीज़ों को प्रैक्टिस करना है। तो इसका मतलब ये हुआ कि अब हमारे पास जो रोल आ गया है, रोल क्या आया है? वो रोल ये आया है कि हायर एजुकेशन के अंदर एजुकेशन डिपार्टमेंट में, जैसे हम एक आपको एग्जांपल देना चाह रहा हूँ कि एजुकेशन डिपार्टमेंट में जिन लोगों को ट्रेन किया जा रहा है उनकी ट्रेनिंग के अंदर एक पार्ट जो है वो ECE का भी होना चाहिए, क्योंकि ECE के अंदर भी हमें ट्रेनर चाहिए और उस ECE के अंदर जो है ट्रेनिंग के अंदर जो बंदा हमें ट्रेन चाहिए उसके अंदर उसको पता होना चाहिए क्या उसको इंक्लूड करना है आपने, नेचुरल इन्वायरमेंट के बारे में भी उसको इंक्लूड करना है आपने, उसके बाद ह्यूमन डाइवर्सिटीज़ को उसने एड्रेस करना है, उसको भी उसने डील करना है, ह्यूमन आइडेंटिटीज़ जो है उसको भी उसने डील करना है। उसके बाद उसने एक फाउंडेशन बनानी है।
देखें, ECE के अंदर हमारे पास क्या है, ECE के अंदर जो बच्चा हमारे पास आज के दिन फ्यूचर सोसाइटी, जो कि जिसको हम सस्टेनेबल डेवलपमेंट सोसाइटी की बात कर रहे हैं, उस बच्चे के अंदर अगर हम आज फेयरनेस, एक्सेप्टेंस, रिस्पेक्ट और इनोवेशन उसके अंदर इनकलकेट नहीं करेंगे तो वो परवान कैसे चढ़ेगा? और वो सोसाइटी, जिस सोसाइटी के अंदर हम बात कर रहे हैं कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट की सोसाइटी आज से 15-20 साल बाद या 2030 तक हम बात कर रहे हैं कि हम एक विजन लेके चल रहे हैं कि उस वक्त तक हमें एक सस्टेनेबल डेवलपमेंट सोसाइटी बनेगी, वो मिलेगी हमारे पास, उसका जो बीज है वो ECE से शुरू होगा, उसका जो रोल है वो early childhood Education से शुरू होगा। उस early childhood Education से जहाँ पे उसने शुरू होना है, जिस बच्चे के अंदर हमने फेयरनेस डेवलप करनी है, जिस बंदे के अंदर हमने एक्सेप्टेंस डेवलप करनी है, जिसके अंदर हमने रिस्पेक्ट डेवलप करनी है, उसके साथ रिलेटेड जो ट्रेनर है उसको जिसने ये ट्रेनिंग देनी है, उस ट्रेनिंग के से रिलेटेड जो ट्रेनर ने जहां से ट्रेनिंग लेनी है उस पर भी फोकस किया गया। कैसे? आप देखें, मैं आपको उसको मिसाल के तौर पर बयान करना चाहता हूँ। बच्चे को पढ़ाने वाला कौन है? टीचर या एजुकेटर। टीचर या एजुकेटर जो है उसने कहाँ से ट्रेनिंग लेनी है? उसने यूनिवर्सिटी क्वालिफिकेशन हासिल करनी है, यूनिवर्सिटी से ट्रेनिंग लेनी है। अब यूनिवर्सिटी जहाँ से उसने ट्रेनिंग लेनी है वहाँ पर उसका जो प्लान बनाने वाले हैं, उसको जो करिकुलम पढ़ाने वाले हैं, उसकी जो स्किल्स डेवलप करने वाले हैं, उनके ऊपर यूएसए ने फोकस किया। और वो फोकस क्या किया कि तमाम यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेजेस उनके अंदर उनको कोलैबोरेशन किया एजुकेशन फॉर सस्टेनेबल डेवलपमेंट के लिए। और उसके अंदर जिन दो चीज़ों को फोकस किया गया उनमें वो एक जो चीज़ थी वो जो इस ह्यूमन डाइवर्सिटी को एड्रेस करना है कि देखें आपके पास जब स्कूल के अंदर आप आए हैं, एजुकेशन फॉर ऑल का आपने नारा लगाया है, आपने कहा कि कोई बच्चा हमने स्कूल से बाहर नहीं रहने देना, तो अब एक ही जगह पे एक गरीब का बच्चा भी वहाँ पे पढ़ रहा है, फाइनेंशियली तौर पे एक बेहतर फैमिली है उनका बच्चा भी पढ़ रहा है।
Gender, culture, locale, different paradigms के अंदर रहते हुए, और सबसे जो मेन फैक्टर वो है इकोनॉमिक डाइवर्सिटी। वो तमाम लोग जो हैं एक ही इन्वायरमेंट में जब पढ़ रहे हैं तो उनकी जब ट्रेनिंग होनी है, उस ट्रेनिंग के लिए जो ट्रेनर है उसकी ट्रेनिंग जो यूनिवर्सिटी में होनी है, यूएसए ने इसके ऊपर फोकस किया।